अच्छा बाब का फुसूसी तोर पे कल सी मार्ची चले थी और फुसूसी शूपिया इसके के हम जब भी मुश्किल में आते हैं हमें एक चीज का सबून होता है कि हमारी परादरी और हमारी यूनियन जमारे साथ करी और यह पेशा हुआ है अभी किसी ने मुझसे कहा कि यही तैंट दो साल पहले जियो के बाहर लगे और आज यह एर वाई के बाहर लगे और यह तफरीक नहीं होती को कि चैनल कौन सा है यह वरकर्स के लिए वरकिंग जनरिस्ट के लिए आजादिय साफ़त के लिए और हमारी राय के इजहार की आजादी के लिए इससे बेतर नहीं हो सकता कि हमारी पहली लाइन ओफ डिफेंस हमारी अपनी बरादरी और उसके बाद फिर हम दूसी उसमें कोर्ट की तरफ देख ऐसे में इसलिए सबसे पहरे तो तहीं दिल से शुक्री आफ सब का कि आप लोग सारे यह आपर आए हैं और क्यों बंद हुआ यह तो जाहिर है पर सभाऀ का जवाब तो बड़ा असान है लेकिन देना बड़ा मुश्किल है ना कहता तो मुश्किल होती है कि एक वीपर introductions का, रोकना, काटना का है, रोकना का है, अब गिल साब जब बात कर रहे थे तो उस वर्दे यूज आंकल बैठी थी, उसने शायद नहीं ठीक लगा उसको के कही रोकें या उसने का जाने नहीं उसको शायद ये भी ऐसासना बात तक ना हुआ हो, कि इल साब कोई बड़ी बात कर गए है, कोई ऐसी बात कर गए है, जिसके उपर चैनल्स बंद होंगे, हमारा हेड अफ न्यूस गरिफतार होगा, सोचे जरा, किस मुल्क में हेड अफ न्यूस को भी गरिफतार कर लिया जाता है, रात को दो बज़े, दर्वाजे तोड़ के, एक सिबल तरीका भी हो सकता है, किसी को किरिफतार करने का, एक बेटर तरीका हो सकता है, हम तो कहते हैं, हमें बुलाएं हम खुद आ जाएंगे, आपको अमारे घरों में दर्वाजे तोड़ के घुसने की जरुद कहाई है, जहां जबान बच्चियां थी उसकी, बेडरूम जो रैडलाइन दमें उदर से आई है, उसके खिलाफ है, उसकी वज़ा से एक घुसा लेकिन ये घुसा भी, अगर मैं इसको लोजिकली अगर आप इसको देखें तो जड़ा थोड़ा सा, मुझे ये लगता है कि घुसा को ज्यादा हो रहा है, इसका मतलब ये हमने बहाना किस तरह ये ये कारवाई करनी है, लेकिन अनफॉर्शनेटली अब तो हो गया, अब हमें मैसेज हम तो कोशिश तो कर रहे थे किसी तरह हमारे यूनियन है कि उस्तुकू करें, किसी से बात करें, को जाहरा है, सिंध हाई कोट का ओर्डर है, इदारा के चैनल खोला जाए, अ किसी से बात ज्यादा सीरियस होती जा रहे है, हम भी कोशिश कर रहे हैं, अपनी यूनियन के ज़री है, मेरा तो ख्याल है कि हमारा फर्स लाइन ऑफ डिफेंस यूनियन होती है, और इसकी वज़ा यह है कि हम तो जाहरा कॉंप्रमाईजस तो नहीं कर सकते जा कि यह हम यह तो यूनियन एक प्रिंसिपल लेवल के अबर जाकर जाके, एक असूली लेवल के आप़ जाके बाद सीथ करती है। यह हम बात कर लीता ओर असूल के ऑपर कोई कॉप्रमाईजर कर बो जा है, अब देखते हैं कि मामला जाके सेटल का होता है, फिला तो हलात खराब हैं, हम आएंगे तो जनलिस्टाजाब होगा इस मुल्क में फैशन्सम है मेरे सामने वो पांच तस्वीर हैं मारे दोस्तों की लगी हैं जिनके नाम फाई यारों में जिन में से एक को उठाया जा चुका दो मुल्क छोड़के चले गए और बाकी दसदास फाई यारे उनके चाहिए वो अमरान ग्रास खान की बारी आपको याद होगा मलिक एहमुत खान साब ने आकर उसको जस्टिफाय किया अब आके साड़े छे बज़े के करीब एक उसको होती है टीवी पर राना स्नावला साब की तमान तर इंवेस्टिकेशन अगले आदे पोने गंटे में हम फिर भी अपने लेबल पर एक जनलिस्टिक कोशिश करेंगे जब तक कर सकते हैं खड़े तो हम रहेंगे इन्शालला कभी मैंने अमेशा यह देखा है कि हमारे भाई लोग जो हमारे साथ यहां पर हैं और जो इन्शालला यहीं पर यहां हमारे साथ खड़े और खड़े यही हमारा सबसे बेतर remedy हमारे पास ही हमसके आइलावा कुछ नहीं कर सकते है और हम देखते भी अपनी unions की तरफ है अपने जनलेस्थ भाईयों की तरफ देखते हैं कि जब भी फ्laşत के वोगोगोग ही किसी को भी फ्लख़ई हो तो हम ने हमेशा ये काम किया बक्सार, थैंक्यू वेरी मुझ्ट